Hello my dear student, आज हम English reader class six lesson eight the hare on the moon question answer में Writing/Activity को जानेंगे। आप देख रहे हैं DD KI PATHSHALA, मैं हूं आपका गुरुजी दानेश्वर गुरुजी। तो चलो करते हैं Question का answer बनाना शुरू जी। तो चलो आ जाओ भाई, class 6 The Hare On The Moon का जो राइटिंग का question answer है उसको बनाना प्रारंभ करते हैं। अगर आप कंप्रिहेंसिव एंड Grammar का question answer का वीडियो देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाइए ताकि आपको ऐसे ही वीडियो की जानकारी मिलती रहे। तो इस Question का answer बनाना प्रारंभ करते हैं। तो देखिए यहाँ पर पहला दिया गया है एक Question है ना, लुक एट द मैसेज, अर्थात मैसेज को देखें। Left by the mother, mother ने जो छोड़ा है, फॉर हर चाइल्ड, अपने बच्चों के लिए, बिफोर लीविंग द हाउस, अर्थात जब घर को छोड़े उस समय, तो घर छोड़ने के पूर्व एक माँ का अपने बच्चे के लिए संदेश जो छोड़ा है उसको देखिए, क्या संदेश है यहाँ बॉक्स में दिया गया है। तो देखते हैं, going out for half an hour, half an hour आधा घंटा है ना, गोइंग आउट बाहर जा रही है। Your breakfast, आपका नाश्ता, is on the table, table पर है, अर्थात आधा घंटे के लिए बाहर जाना है ना, और आपका नाश्ता मेज पर है, ऐसा माने क्या छोड़ दिया, मैसेज छोड़ दी है, है ना। अब देखो उसके बाद Question दिया गया है और with the help of this example, अर्थात इस उदाहरण की सहायता से राइट अ मैसेज, एक संदेश लिखिए फॉर your mother, अपने मम्मी के लिए, गिविंग द फॉलोइंग इंफॉर्मेशन, और जो है इंफॉर्मेशन दिया गया है, अर्थात इस उदाहरण की सहायता से निम्नांकित सूचनाओं को देते हुए अपनी माँ के लिए एक संदेश लिखिए। माँ के लिए क्या लिखना है, संदेश लिखना है। और किस तरह से उसका हिंट दिया है यहाँ पर देखिए, you are going out to play, अर्थात आप खेलने के लिए बाहर जा रहे हैं। Will return after an hour, और एक घंटे बाद लौटेंगे। ऐसा मैसेज लिखना है मम्मी के लिए, जैसे मम्मी ने लिख दिया वैसे ही आपको भी लिखना है, ठीक है, चाइल्ड को। You have left the key on the table, अर्थात तुमने जो चाबी है किस पर रखी है, मेज पर छोड़ दी है। इस तरह से आना चाहिए और क्या बन जाएगा, मैसेज लिखना है हमें, ठीक है। तो देखिए इसका answer बन जाएगा यहाँ पर, तो लिखेंगे बॉक्स बना के, मैसेज फॉर मदर अर्थात माँ के लिए संदेश। अब उसके बाद लिखना है हमें going out to play for an hour, जैसे यहाँ पर हमने जाना उसके अनुसार से, अर्थात एक घंटे खेलने के लिए बाहर जा रहा हूँ, ऐसा संदेश लिखना है। और चाबी रखे उसको भी लिखना है, तो लिखेंगे उसमें the key is on the table, चाबी मेज पर है। फिर अपना नाम लिख देना है नीचे में, जैसे माँ माँ की जगह नाम लिखे ना वैसे ही यहाँ लिख देना है, ठीक है। फिर इस मैसेज वाले क्वेश्चन का answer बन जाएगा। अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन बी दिया गया है, put the punctuation mark. Punctuation means होता है विराम चिन्ह, विराम चिन्ह अर्थात विराम चिन्ह लगाइए। कौन कौन से विराम चिन्ह? इन्वर्टेड कामा दिया गया है, क्वेश्चन मार्क कैपिटल लेटर रहेगा वो लगाना है, फुल स्टॉप एंड कामा, ये हमें करना है। तो सेंटेंस देखते हैं, इस सेंटेंस में हमें सुधार करना है, पंक्चुएशन मार्क करना है। तो देखिए पहला लिखा, देखो राइट योर नेम, अपना नाम लिखें। अब देखो कोई भी सेंटेंस प्रारंभ होता है तो पहला लेटर जो है कैपिटल में रहेगा, तो ये कैपिटल में नहीं है, तो इसको क्या कर देंगे हम लोग, कैपिटल में लिख देंगे। किसको? डब्लू को, ठीक है। द टीचर साइड, अब टीचर ने कहा, तो जो टीचर ने कहा उसको इन्वर्टेड कामा में लिखेंगे और यहाँ पर हम लोग इन्वर्टेड कामा कर देंगे, ठीक है, इन्वर्टेड कामा कर देंगे, ये हो गया। और टीचर सेट के बाद क्या लिख देंगे, फुल स्टॉप। अब देखो यहाँ पर आई जो है स्मॉल लेटर है, और याद रखना आई जब भी सिंगल आए, इकलौता आए, तो वो हमेशा कैपिटल में रहता है, तो इसको हम लोग क्या कर देंगे, कैपिटल लिख देंगे। आगे देखते हैं, तो lifted the pink chalk on the black board and stood there, यहाँ तक है ना, चाक उठाया और ब्लैक बोर्ड के समीप चला गया लिखने के लिए, है ना, और स्टूड there वहाँ खड़ा हो गया। तो ये सेंटेंस समाप्त होता है। तो यहाँ पर तो हम लोग क्या कर देंगे, फुल स्टॉप लिख देंगे, तो फुल स्टॉप मार्क लगा देंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पर क्या दिया है, यहाँ देर तक हो गया। अब देखते हैं, देखो देर में क्या लगा देंगे, फुल स्टॉप लगा देंगे स्टूड there के बाद। अब देखो don't you know your name, क्या आपको आपका नाम नहीं पता। अब क्या शब्द आया है, मतलब यहाँ पर हम लोग क्वेश्चन मार्क लगाएंगे। अब डोंट, अब डोंट में देखो डी जो है स्टार्ट हो रहा है सेंटेंस, तो डी हो जाएगा कैपिटल और एन और टी के बीच में लग जाएगा एपोस्ट्रोफी। तो इस सेंटेंस में तीन पंक्चुएशन मार्क लग गया, डी बदल दिए, यहाँ पर एपोस्ट्रोफी किए।
और यहाँ पर Question मार्क, सेंटेंस समाप्त हो गया, मतलब Question मार्क लगा तो। अब देखो I small है, इसको कैपिटल कर लेंगे, ठीक। Did not answer, I did not answer, तो इसके बाद क्या कर देंगे, यहाँ पर अल्प विराम लगा देंगे, ठीक है। इसको बड़ा कर लिए, इसको अल्प विराम लगा लिए। अब देखो what is your name Ravi, फिर Question पूछने वाला हुआ तो यहाँ पर Question मार्क लगाएंगे, क्या लगा लेंगे, Question मार्क, ठीक है। और रवि, रवि का आर को कैपिटल करेंगे, ठीक है, Question मार्क लगाए, रवि के आर को कैपिटल किए और इसमें इन्वर्टेड कॉमा कहाँ से स्टार्ट करेंगे, यहाँ से, what is your name, जैसे ऊपर में लिखे ना राइट your name, तो वैसे इन्वर्टेड कॉमा यहाँ से स्टार्ट करें और रवि के बाद ऐसे करें और फुल स्टॉप लगाएं, क्लोज हो जाएगा। फिर आई को कैपिटल करेंगे और सैड, तो I said मैंने कहा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर लगा देंगे फुल स्टॉप। तो इस तरह से बन जाएगा ये Question बी का answer. चलो अब देखो एक्टिविटी आ गया। Question A, listen to your teacher, अपने शिक्षक को सुने, and make a speaking string, अर्थात बोलने वाले यंत्र हमें बनाना है, टीचर जैसे बोलते जाएगा वैसे। तो ये बना सकते हो। देखो क्या क्या लगेगा चीज़, थिंग्स नीडेड, आवश्यकता होगी कौन सी वस्तु का, पीस ऑफ स्ट्रिंग, रस्सी लगेगा, है ना, पाँच से दस मीटर के बीच में, और टू प्लास्टिक कप्स लगेगा जैसे यहाँ पर दिख रहा है। तो क्या करना है वो बता देता हूँ, अपेंडिक्स को देखने की आवश्यकता नहीं है। तो ये दो कप ले लिए, है ना, डिस्पोजल, और यहाँ पर सुई से छेद कर लेना, दोनों तरफ छेद कर लिए। फिर रस्सी को ऐसे इस छेद के अंदर डालना है और वहाँ अंदर में गांठ बांधेंगे तो अटक जाएगा वो, तो दोनों तरफ वैसे ही कर लेंगे। फिर एक व्यक्ति ऐसे पकड़ लेना जैसे चित्र में दिखाई दे रहा है। अब एक व्यक्ति बोलेगा और एक व्यक्ति सुनेगा, तो इस तरह से थोड़ा आवाज़ जो है इसमें तीव्र हो जाता है। तो ये है स्पीकिंग स्ट्रिंग। तो इस तरह से एक्टिविटी करके एक Question का एक्टिविटी करके ऐसा यंत्र बना सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर Question बी वन दिया गया है। Here is a list of the things you your mother gave you to check, अर्थात यहाँ पर आपकी माँ के द्वारा आपको चेक करने के लिए दी गई वस्तुओं की सूची है। Tell your mother how much how many things are left at home, example are given, है ना। तो how much अर्थात कितना है, है ना, मात्रा संख्या यह हमें बताना है। How much and how many, मात्रा और संख्या का क्या करना है, बताना है। तो एक बार और बता देता हूँ, यहाँ आपकी माँ के द्वारा आपको चेक करने के लिए दी गई वस्तुओं की सूची है। अपनी माँ को बताओ कि कितनी वस्तुएं और मात्रा और संख्या में घर में छूट गई है। उदाहरण नीचे दिया गया है। तो देखो यहाँ पर राइस दिया है, ठीक है, तो राइस तो यहाँ पर दिया है, देखो there is a little rice left, है ना, थोड़ा चावल बचा है, छूटा है या बचा है। अब देखो राइस ये वर्ड है तो लिटिल इस्तेमाल किए, क्या किए, लिटिल इस्तेमाल किए, अर्थात ये how much है, कितना। अब देखो लिटिल का इस्तेमाल क्यों होता है, नॉन काउंटेबल अर्थात जिसको हम गिन नहीं सकते, बहुत सारा रहता है राइस, है ना, गिन नहीं सकते, और ये जो है स्मॉल अमाउंट में रहता है, कम संख्या में रहेगा और सिंगुलर फॉर्म में ही में रहेगा, तब इसका how much अर्थात लिटिल का उपयोग करेंगे। अब उसी का सेकंड देखो, there are a few pens left, ये पेन वाला आ गया, ठीक है, there are a few pens left. अब यहाँ पर अ लिटिल ना होकर क्या हो गया, अ फ्यू हो गया। पेन्स को देखेंगे तो बहुवचन है, ठीक है, तो ये how many वाला में है, कितना है, कितनी संख्या है, how many means कितनी संख्या में, तो ये क्या काउंटेबल नाउन, इसको हम लोग गिन सकते हैं, इसलिए ए फ्यू का इस्तेमाल किए, ठीक है। और नाउन जो है, जो पेन नाउन है वो किस में है, बहुवचन में है, प्लूरल में है, ये याद रखना है, ठीक है। संख्या में रहेगा, how many पूछ रहे हैं तो संख्या में रहेगा, काउंटेबल है, काउंटेबल नाउन है, इसको गिन सकते हैं। तो इस तरह से राइस और पेन का उदाहरण दिया गया है। तो ऐसे ही विद्यार्थियों को किसका बनाना है, ऑयल का, बटर का, ठीक है। तो बनाना प्रारंभ करें तो बटर का बनाते हैं पहले, तो बटर का बन जाएगा यहाँ पर there is a little butter left, थोड़ा मक्खन बचा है या छूटा है। अब लिटिल का इस्तेमाल किए, है ना, इसको गिन तो नहीं सकते बटर को, इसलिए अब यहाँ पर दिया है बिस्कुट्स, है ना, तो ये बन जाएगा there are a few pocket biscuits left, कुछ पॉकेट बिस्कुट बचे हैं। इस तरह से इसका सेंटेंस बनेगा। तो इसमें फ्यू है, फ्यू मतलब हम बिस्कुट को गिन सकते हैं, ठीक है। सॉल्ट दिया है तो सॉल्ट का हो जाएगा there is a little salt left, थोड़ा नमक बचा है या छूटा है।
गिनते गिनते थक जाएंगे, इसीलिए लिटिल का इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है। कैंडल्स बहुवचन है तो समझ जाओ अ फ्यू का इस्तेमाल होगा, तो ये बन जाएगा there are a few candles left, ठीक है, कुछ मोमबत्तियाँ बाकी है या छूटी हुई है। पेंसिल्स, तो इसमें भी यही होगा, there are a few pencils left, कुछ पेंसिलें बची है या छूटी है। एंड नेक्स्ट देखो फ्लावर्स दिया है, ये भी बहुवचन में है, तो ये बन जाएगा there are a few flowers left, कुछ फूल बाकी है या बचे हैं, छूटा है ऐसा। एप्पल्स, ये भी बहुवचन में, तो ऐसा ही बनेगा there are a few apples left, ठीक है, कुछ सेब बचे हैं, इस तरह से बन जाएगा। अब देखो और दिया है मैच बॉक्सेस, मैच बॉक्सेस दिया है, तो ये भी बहुवचन में है, तो फ्यू वाला इस्तेमाल होगा इसमें भी। There are a few match boxes left, अर्थात कुछ माचिस की डिब्बियाँ बाकी है, बची है, छूटी है, ऐसा बोल सकते हैं। और शुगर, अब इसको गिन नहीं सकते, तो इसका लिटिल का इस्तेमाल होगा यहाँ पर। There is a little sugar left, थोड़ी चीनी बची है या छूटी है, तो इस तरह से क्या बन जाएगा, ये सेंटेंस बन जाएगा, ठीक है। सेंटेंस बना लिए एग्जाम्पल के अनुसार। और ये सूचना किसको देना है, मम्मी को देना है, चेक करके बताना है। तो इस तरह से ये क्या बनेगा, बी वन का answer बन जाएगा। अब यहाँ पर देखिए बी टू दिया है, वर्क इन पेयर, जोड़ी में काम करना है। किस में काम करना है, जोड़ी में काम करना है। अब देखो use the words given in the box in exercise B one, ask your partner. तो ये आपको करना है भाई, है ना। अभ्यास बी वन में बॉक्स दिए हुए शब्दों का प्रयोग कर सहपाठी को पूछिए, पूछना है। तो जैसे एग्जाम्पल दिया वैसे आप लोग क्रियाकलाप करेंगे अपने क्लास में। आस्क पूछ रहा है, देखो could I get some rice please, मुझे कुछ चावल मिल सकता है प्लीज, ऐसा एक पूछेगा ए वाला। बी वाला क्या बोलेगा रिप्लाई, अगर देने की इच्छा है तो क्या बोलेगा, यस प्लीज, है ना। और नहीं देना है तो सॉरी you can't, नहीं आप नहीं ले सकते, ऐसा बोल देगा। तो वैसे ही सम राइस दिया है, तो पहला नंबर राइस था, ऊपर देखे तो है ना, उसका पेन ऑयल था, तो सम का इस्तेमाल करेंगे और इसको वैसे ही रखेंगे और बोलते जाएंगे, कुछ चेंज नहीं करना है। यहाँ पर राइस को चेंज करना है। देने की इच्छा है तो यस प्लीज़ बोलेगा दूसरा वाला, दूसरा विद्यार्थी, और नहीं देने की इच्छा है तो सॉरी you can't, आप नहीं ले सकते, आपको नहीं दे सकते। तो इस तरह से ये बना लेना, कौन सा, बी टू का, ठीक है, बी टू को इस तरह से बना लेंगे। अब देखो यहाँ पर Question बी थ्री दिया गया है, read the telephonic conversation. Conversation means होता है वार्तालाप, टेलीफोन मतलब टेलीफोन के माध्यम से, between Anu's mom and Rani, Anu की मम्मी और रानी के बीच टेलीफोन में जो वार्ता हुआ को पढ़िए, रीड करना है। तो क्या क्या हुआ देखते हैं, है ना। मॉम बोलती है हेलो, ठीक है, फिर अनु बोलती है hello, can I speak to Rani, क्या मैं रानी से बात कर सकती हूँ। फिर उसकी मॉम बोलती है may I know who I am speaking to, may I know, क्या मैं जान सकती हूँ, who I am speaking to, मैं किससे बात कर रही हूँ, मैं जान सकती हूँ, मतलब आप कौन हो, है ना। फिर अनु बोलती है इट्स अनु, मैं हूँ अनु, ये बोली। फिर मॉम बोलती ओह Anu, Rani has gone out, Rani जो है बाहर चली गई है, अनु को ऐसी बोलती है। फिर अनु क्या बोलती, ओके आंटी, है ना, I will call later, मैं बाद में कॉल करूँगा, फ़ोन करूँगा करूँगी, गुड डे, आपका दिन शुभ हो, ऐसा बोलती। फिर मम्मी बोलती है गुड डे अनु, आपका भी दिन शुभ हो अनु। फिर अनु कॉल अगेन, अनु फिर से फ़ोन लगाती है बाद में, ठीक है, वो यहाँ पर दिख जाएगा, यहाँ है देखिए, complete the telephonic conversation between Anu and Rani. अब अनु और रानी के बीच में बीच में जो टेलीफोन में वार्ता हुई उसको यहाँ पर कंप्लीट करना, एंड एक्ट इन आउट, ठीक है। यहाँ देखिए Anu, hello Rani, it's Anuradha, hello Rani मैं अनुराधा, इस तरह से बोलती है। उसके बाद देखो रानी हाय, अब यहाँ पर हमें ब्लैंक फिल करना है अर्लियर, तो यहाँ पर बन जाएगा आर you called earlier, आपने पहले कॉल किया था, ऐसा रानी बोलती है। फिर अनु बोलती है ना, यस हाँ किया था। मदर, तो मम्मी ने क्या किया, हैड रिसीव्ड, तो मम्मी ने कॉल को उठाई थी आपकी, ऐसा बोला है। फिर रानी बोलती है वेयर, अब कहाँ, अब कहाँ गई थी उसको पूछना है, है ना, तो वेयर did you gone, आप कहाँ चली गई थी, यहाँ पर लिख देंगे हम लोग। अब अनु बोलती आई, अब answer देगी उसका कि मैं कहाँ गई थी वो, है ना, तो यहाँ पर बोलेगी I went to library, मैं पुस्तकालय गई थी। तो यहाँ पर क्या फिल कर देंगे, वेंट टू, बाजू में भी लिख सकता हूँ, है ना मैं, तो यहाँ पर फिल कर लेंगे। अब देखो रानी बोलती है डिड यू, है ना, अब इसके बाद ऑन योर प्रोजेक्ट, तो ये क्या बन जाएगा, did you work on your project, आपने अपने प्रोजेक्ट परियोजना पर कार्य किया, है ना, तो क्या काम किया ऐसा है, और कर लिया है कि नहीं ये पूछती है। फिर अनु क्या बोलेगी देखो, यस I did, हाँ मैंने किया, ऐसा बोलेगी अनु। फिर रानी का है तो रानी बोलेगी, यहाँ पर तो नहीं दिया है लेकिन हम लोग इसमें फिल करेंगे, है ना, what did you Do on that project, आपने प्रोजेक्ट पर क्या किया, प्रोजेक्ट बना रही हो तो क्या किया, प्रोजेक्ट बना गया इसलिए कर रहे हैं। फिर अनु बोलेगी, answer देगी कि उन्होंने प्रोजेक्ट पर कैसे काम किया, किस तरह से खोजी, वह बताएगी अनुराधा, ठीक है। फिर अनु बोलेगी I checked the project and search some image and new things. मैंने प्रोजेक्ट को अच्छे से चेक किया और कुछ वस्तुओं, इमेज को खोजा, ऐसा बोलेगी। फिर आगे लिख देंगे I also solve all the works on our project. तो हमने, मैंने पूरे कार्य को पूर्ण किया, सॉल्व कर ली और प्रोजेक्ट तैयार हो गया, हो गई या हो गया। तो इस तरह से अनु बोलेगी। तो इस तरह से बनाओगे ना तो बन जाएगा इस क्वेश्चन का answer. प्रोजेक्ट को आप लोग कर सकते हो। तो इस तरह से इस क्वेश्चन का answer बनता है। साथ ही इस लेसन का भी question answer हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं। आशा करता हूँ यह वीडियो जो आपके लिए हेल्पफुल होगा। ऐसे ही और अन्य वीडियो की जानकारी के लिए हमारे चैनल DD KI PATHSHALA को सब्सक्राइब कर लीजिए और दबाइए बेल आइकन को, ताकि आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से नए वीडियो की जानकारी मिलती रहे। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।